डियर फ्रेंड्स, आज हम आपको ऑयल, वाटर और फूड कलर्स के साथ एक experiment करके दिखाएंगे। ये experiment बड़ा ही मज़ेदार रहेगा, आप इसको एंजॉय करेंगे ये हम आशा करते हैं। सबसे पहले हमने एक गिलास पानी ले लिया है। एक गिलास में थोड़ा सा कुकिंग ऑयल और तीन अलग-अलग फूड कलर। सबसे पहले हम ऑयल में फूड थोड़े-थोड़े फूड कलर्स डालकर मिक्स करेंगे। ये हमने कुकिंग ऑयल के अंदर फूड कलर्स डाल दिए हैं। अब हम इसे इन्हें ऑयल में मिक्स करेंगे। फूड कलर्स को हमने ऑयल में मिक्स कर दिया है और अब हम इस मिक्सचर को पानी के गिलास में डालेंगे। डियर फ्रेंड, आप देख सकते हैं ऑयल पानी के ऊपर फ्लोट करने लग गया है और धीरे-धीरे आपको एक रिएक्शन नज़र आएगा। जो फूड कलर है वो धीरे-धीरे करके नीचे की तरफ जाता जा रहा है। फूड कलर जो है वो ऑयल से अलग होकर पानी के बॉटम में जा रहा है। और ये देखने में भी बहुत सुंदर नज़र आ रहा है। आप खुद ही इसे एक्सपीरियंस कर सकते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये experiment तो मैंने आपको करके दिखा दिया है, लेकिन इसके पीछे का साइंटिफिक रीज़न जानना आपके लिए बेहद ज़रूरी है। तो डियर फ्रेंड्स, इस experiment के पीछे का साइंटिफिक रीज़न ये है कि जो हमारा कुकिंग ऑयल होता है, इसकी डेंसिटी पानी से कम होती है। तो इसलिए जब हम कुकिंग ऑयल और वाटर कलर्स के मिक्सचर को पानी में मिक्स करते हैं तो ऑयल जिसकी डेंसिटी पानी से कम होती है, वो पानी के ऊपर फ्लोट करने लग जाता है। लेकिन ये जो हमारे फूड कलर्स होते हैं, इनकी डेंसिटी पानी के मुकाबले स्लाइटली ज़्यादा होती है या थोड़ी सी ज़्यादा होती है। तो इसलिए ये ऑयल में से सेपरेट होकर पानी के बॉटम में बैठना शुरू हो जाते हैं। और जब हमें, हम इन्हें हिलाकर मिक्स करने की कोशिश करते हैं, यानी कि जब हम कभी सेपरेटली इनको फूड कलर्स को पानी में मिक्स करने की कोशिश करते हैं किसी स्पून की मदद से, तो ये मिक्स हो जाते हैं, लेकिन इनकी डेंसिटी पानी के मुकाबले थोड़ी सी ज़्यादा रहती है। तो डियर फ्रेंड्स, हम आशा करते हैं कि आज का हमारा ये experiment आपको अच्छी तरह समझ आ गया होगा। तो हमारे नेक्स्ट experiment तक के लिए गुड बाय, थैंक यू।